जब तक अतीत को याद करते रहोगे तब तक खुद को बर्बाद करते रहोगे। जी हाँ, अतीत को भूलकर Move On करना, आगे बढ़ना इंसान के लिए अति महत्वपूर्ण है। नमस्कार, मैं हूं हिमांशु और आप देख रहे हैं N27 news. Rakhi Sawant, कौन नहीं जानता उन्हें, पूरे विश्व में वो किसी परिचय की मोहताज नहीं है। उनके पति adil khan से हुए हुए विवाद के बाद अब वो Move On कर रही हैं। वो कदम ऐसा जिसे सुनकर आप भी, चाहे उनके बारे में कोई भी विचारधारा रखते हो, मगर उनकी सराहना जरूर करेंगे। उन्होंने dubai में अपना एक Acting Academy खोला है, जिसके जरिए वो विदेशी लोगों को, कुछ ऐसे लोगों को जिनके अंदर हुनर है, उनको मंच नहीं मिल पा रहा है, उनको Bollywood में लेकर के आएंगे। आइए जान लेते हैं पूरा मामला क्या है। राखी सावंत इन दिनों पति adil khan durrani के धोखे से बेहद दुखी हैं। राखी ने अब तक पति के बारे में कई बड़े-बड़े खुलासे किए हैं, साथ ही उन्हें कई बार फूट-फूट कर रोते हुए भी देखा गया है। हालांकि अब अपने दर्द से उभर कर राखी अपने करियर पर ध्यान दे रही हैं और नई राह चुन रही हैं। इस बीच राखी सावंत ने अपना नया एक्टिंग स्कूल शुरू किया है। जी हां, राखी सावंत dubai में अपना Acting Academy शुरू करने जा रही हैं। इस अकेडमी के जरिए लोगों को सिर्फ ट्रेनिंग ही नहीं बल्कि Bollywood इंडस्ट्री में कदम रखने का मौका भी मिलेगा। रिपोर्ट्स के मुताबिक राखी सावंत ने कहा कि मैंने एक अकेडमी शुरू की है जहां गल्फ और अन्य देशों के इच्छुक अभिनेताओं को Bollywood में काम करने के लिए ट्रेन किया जाएगा। जल्द ही राखी सावंत का नया म्यूजिक वीडियो भी आने वाला है। पर्सनल लाइफ को लेकर सुर्खियों में रहने वाली राखी सावंत को बीते दिनों अपने अपकमिंग म्यूजिक वीडियो के लिए शूटिंग करते हुए देखा गया था। इस म्यूजिक के लिए वह दुल्हन भी बनी थी। साथ ही उनके कई ग्लैमर लुक्स स्क्रीन पर देखने को मिल रहे थे। दुख, दर्द, तकलीफ और परेशानियों को किनारे कर फिर एक बार राखी सावंत अपने उसी अंदाज में आ गई हैं। बता दें, राखी सावंत को साल 2022 में adil khan से प्यार हो गया था। एक्ट्रेस ने दुनिया के सामने adil khan को इंट्रोड्यूस कराते हुए कहा था कि वह कर्नाटक के कार शोरूम के मालिक हैं। फिर मई 2022 में राखी ने इस्लाम धर्म कबूल कर लिया और अपना नाम बदलकर फातिमा कर लिया। इसके बाद गुपचुप उन्होंने शादी भी कर ली, जिसकी जानकारी उन्होंने जनवरी 2023 में जनता को दी।
निकाह की खबर शेयर करने के महज एक महीने के बाद राखी ने अपने पति adil khan पर मारपीट का आरोप लगाया। इसके अलावा धोखाधड़ी और कई अन्य लड़कियों के साथ अफेयर के भी आरोप लगाए। तो राखी ने अब Move On कर लिया है। राखी अपनी जिंदगी में आगे बढ़ रही हैं। आपकी क्या राय है वो नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और देखते रहें N27 News. बहुत बहुत धन्यवाद।
आप देख रहे हैं N27 News, पकड़ हर खबर पर।